finaly दोस्तों हमारे पास अभी receive हो चुका है my zone credit card जो कि Axis Bank का credit card है इस वीडियो में इसके unpacking करने वाले है, इस card के limit के बारे हम बात करने वाले है, इस card के benefits के बारे हम बात करने वाले है सबसे ज़रूरी बात ये card हमें जो मिला हुआ बिना किसी income probe के मिला हुआ बिना income proof के card इसलिए मिला है क्योंकि इसमें जिस person का हमने apply किया हुआ था उनका bank account है already access bank में उसके बहाँ पे उनके application में so हो रहा था कि आप यहाँ पे credit card के लिए apply कर सकते हैं जो कि pre-approved है तो वहां से हमने apply किया था हमें myzone credit card दिया गया है तो overall कहने का मतलब यह है कि आप इस तरीके से apply कर सकते हैं वीडियो के end में आपको यह बताऊँगा अगर आपको कोई भी bank account नहीं है तो भी आप कैसे apply कर सकते हैं तो सबसे पहले आप इसके unpacking करके इसकी बारे पूरी जानकरी ले लेते हैं So finally दोस्तों आप देख सकते हैं access bank की तरफ से हमारे पास कुछ इस तरह के packing आई हुई है जिसमें myzone credit card दिया गया है तो चली मैं आप इसको दिखाता हूँ कि इसमें हमारे को limit कितनी दी गई है इसकी joining और annual fees क्या है इसके benefits क्या है इसके बारे मैं आपको पूरी जानकरी यहां पर दी गई है और दोस्तों बात करें यहां पर आप देखेंगे कि यहां पर एक complete address दिया गया है और यहां पर आप सबसे जुरूरी बात कर लेते हैं यहां पर आप देखेंगे कि इस card की limit काफी कम है लेकिन ठीक है कह सकते हैं यहां पर 35 रुपए के लिमिट दी गई है और यही बात करें इस card की जो cash bidrol के लिमिट हो 7000 रुपए है और जो इस card की joining fees है वो 500 रुपए, annual fees की बात करें वो भी यहां पर 500 रुपए दी गई है primary code activation code का मतलब यह हो गया है कि यह हमारे bank account के ब्याप पर मिला हुआ है तो उसी विस यहां पर एक code दिया गया है यानि कि एक reference code लगाया गया है इस card के लिए और दोस्तों देखेंगे कि यहां पर हमारा card दिया गया है, card जो powered by visa है आप यह देख सकेंगे और contactless payment दिसकी सुब्धा मिल जाती है, access bank my zone यहां पर आपको लिखा हुआ देखने को मिल जाता है चलिए बात कर लेते हैं इस card में और आपको क्या क्या benefits मिलते हैं अगर आप इस card को लेते हैं और use करते हैं तो यहां पर दोस्तों देखेंगे आपको यहां पर कुछ subscription वगरा भी देखने को मिल जाते हैं इसके अलावा आप देखेंगे यहां पर 40% 120 रुपे तक कि आप सुगी पे यहां पर सेविंग कर सकते हैं और बात करें यहां पर पेटियम मूभी मनला पेटियम पे जाके मूभी और देखने को मिल जाता है और यहां पर आजीव साकता स्वापिंग करते हैं तो आपको यहां पर 600 रुपे तक कि discount मिल जाता है So finally दोस्तों मैंने इस unpacking में आपको इस card की limit बता दिया है इसके fees and charges के बारे में बता दिया है इसके benefits के बारे में बता दिया है चलिए अब आगे देख लेते हैं कि इस card को आप कैसे ले सकते हैं कैसे apply कर सकते हैं So finally दोस्तों आपने इस card के unpacking देख लिया है benefits features के बारे में देख लिया, fees of charges के बारे में जान लिया है लेकिन अभी तक मैं जानता हूँ कि आपने एक काम नहीं किया जो के काम आप free of post कर सकते हैं जो कि इस वीडियो के एक like और channel को subscribe अभी तक आपने नहीं किया तो please कर दीजिए तो चलिए मैं उम्मीद करते हूँ आप लोगों ने कर दिया होगा अब बात कर लेते हैं कि अगर आपके पास bank account है अगर आपका transition वगरा थोड़ा बहुत भी ठीक ठाक सा होता है तो एक बार पहले किसी भी card को apply करने से पहले अपने जो भी आपका primary bank account होता है उस bank account का apply किसम जरूर जाके check करना चाहिए हो सकता है आपको pre-approach दिया जा रहा हो किसी भी bank का हो सकता है हला कि चाहिए मैं इसी bank की बारे में बात कर रहा हूँ तो आप वहापे check कर लेजी अगर आपको दिया गया तो अच्छी बात है नहीं दिया गया है और आपका साहता है तो कोई bank account भी न हो access bank में तो भी आगर आप apply करना चाहते है तो उसके लिए मैं description में link दे दिया है वीडियो का complete वीडियो जाहिए आपको apply करने के A to Z पूरी जानकारी देखने को मिल लाएगी और जाके अपने credit card को apply कर सकते हैं आपको कई सारे option मिल जाते है my zone credit card लेना एस credit card लेना या फिलिप card ऐसे bank credit card लेना कई सारे credit card को option मिल जाता जो भी credit card आपको चाहिए वो credit card select करके आप आगी इस card को ले सकते हैं तो यह भी तरीका है ठीक है बिना bank account को भी लेने का तो आप पिलिस कमेंट कर जोता हिएगा आप कौन से card के लिए apply करना चाहेंगे कौन सा card आपके लिए best है और यह video आपको कैसे लिए पिलिस कमेंट जुरू करिएगा चलिए फर मिलता किसी नए वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत